नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Parag Milk Foods Limited की। आपको बताना चाहेंगे कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को 50 पैसे प्रति शेयर का डिविडेंड दिया है। तो जिनके पास भी शेयर है उनको प्रति शेयर के हिसाब से 50 पैसे का डिविडेंड मिलेगा। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम रिजल्ट्स को देख लेते हैं। ये जो रिजल्ट हैं वो कंसोलिडेटेड हैं, जो आंकड़े दिए गए हैं वो है मिलियंस में। सबसे पहले रिजल्ट के फॉर्मेट को समझ लेते हैं। जो सबसे लास्ट में आपको कॉलम दिखाई दे रहा है वो है मार्च बीस क्वार्टर के रिजल्ट। जो सेकंड नंबर का कॉलम है वो दिसंबर बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो फर्स्ट नंबर पर कॉलम दिखाई दे रहा है वो मार्च इक्कीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। तो देख लेते हैं टोटल इनकम को। तो मार्च बीस क्वार्टर में जो इनकम थी वो पाँच हज़ार तीन सौ इकसठ मिलियन की थी, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में हो गई चार हज़ार सात सौ पैंसठ मिलियन की। और मार्च इक्कीस क्वार्टर में जो इनकम हुई वो चार हज़ार चार सौ ग्यारह मिलियन की। तो अगर हम बात करते हैं टोटल इनकम की ईयर ऑन ईयर में, यानी कि मार्च बीस से मार्च इक्कीस में, तो वो हमें घटती हुई नज़र आ रही है। अगर हम देखते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस को, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की टोटल इनकम को, तो वो भी हमें घटती हुई नज़र आ रही है। एक्सपेंसेस को देख लेते हैं। मार्च बीस क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे पाँच हज़ार एक सौ अठहत्तर मिलियन के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में हुए चार हज़ार छः सौ सत्ताईस मिलियन के। और मार्च इक्कीस क्वार्टर में जो एक्सपेंसेस हुए वो हुए चार हज़ार चार सौ चार मिलियन के। तो मार्च बीस से मार्च इक्कीस में, यानी कि ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस भी घटे हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर की पर बात करें तो दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस में यहाँ भी हमें एक्सपेंसेस घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो ओवरऑल अगर देखें तो ईयर ऑन ईयर में इनकम और एक्सपेंसेस दोनों ही घटे हैं। बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की, तो फिफ्थ नंबर का पॉइंट है profit before tax. March quarter बीस में एक सौ तिरासी मिलियन के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस में एक सौ अड़तीस मिलियन के हो गए और मार्च इक्कीस में सिर्फ छः मिलियन के रह गए। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है वो ईयर ऑन ईयर में हमें घटता हुआ नजर आ रहा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी घटता हुआ नजर आ रहा है। सेवेंथ नंबर पॉइंट को देख लेते हैं, profit oblique loss for the period oblique year after tax, यानी कि हम इस अब जो देख रहे हैं वो है नेट प्रॉफिट या लॉस। तो मार्च क्वार्टर बीस में जो है वो 101 मिलियन के प्रॉफिट थे, जो कि जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में 112 मिलियन के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में छियानवे मिलियन के लॉस हुए। तो अगर हम देखते हैं तो हमें ईयर ऑन ईयर में परफॉर्मेंस, यानी कि मार्च बीस से मार्च इक्कीस में वो कमज़ोर होता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी प्रॉफिट से जो है वो लॉस में आ गई है। तो ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट जो है, प्रॉफिट खत्म हो गए, लॉस में कन्वर्ट हुए हैं। वहीं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ भी प्रॉफिट से लॉस में आई है। तो ओवरऑल अगर हम रिजल्ट्स को देखते हैं तो हमें ईयर ऑन ईयर में कंपनी प्रॉफिट से लॉस में आती हुई नजर आ रही है। अब हम देख लेते हैं कंपनी के एसेंशियल्स को। तो कंपनी का मार्केट कैप है एक हज़ार तीन सौ निन्यानवे दशमलव छः चार करोड़। नंबर ऑफ शेयर जो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं वो है नौ दशमलव पाँच चार करोड़। शेयर का पीवी रेशियो एक दशमलव चार आठ का है और डिविडेंड यील्ड है जीरो दशमलव तीन चार प्रतिशत का। कैश रिजर्व की बात करें तो छब्बीस दशमलव सात सात करोड़ के कैश रिजर्व हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग है छियालीस दशमलव दो प्रतिशत की, सेल्स ग्रोथ है एक दशमलव नौ दो प्रतिशत का और आर ओ सी है तेरह दशमलव आठ तीन प्रतिशत का।
एंटरप्राइज वैल्यू की बात करते हैं तो एक हज़ार सात सौ सड़सठ दशमलव नौ छः करोड़ की एंटरप्राइज वैल्यू है। शेयर का पी रेशियो छत्तीस दशमलव सात पाँच का है, फेस वैल्यू दस रुपये है और बुक वैल्यू निन्यानवे दशमलव तीन जीरो रुपये है। कंपनी के कर्जे की बात करते हैं तो तीन सौ पंचानवे दशमलव जीरो नौ करोड़ के कर्जे हैं, तो कैश रिजर्व से तो काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। ईपीएस की बात करते हैं तो तीन दशमलव नौ नौ रुपये है, आर ओ ई दस दशमलव चार आठ प्रतिशत का है और अगर प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो माइनस बीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत का है। लास्ट ट्रेडिंग प्राइस की बात करते हैं तो एक सौ छियालीस रुपये साठ पैसे लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है। लास्ट ट्रेडिंग डे के परफॉर्मेंस की बात करें तो तीन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत के पॉजिटिव रिटर्न्स रहे। बात करते हैं फिफ्टी टू वीक्स हाई की, यानी बावन हफ्तों के उच्चतम स्तर की, तो एक सौ संतावन रुपये अस्सी पैसे जो कि बारह मई दो हज़ार इक्कीस को बना था। और अगर बात करते हैं फिफ्टी टू वीक्स लो यानी बावन हफ्तों के निम्न स्तर की, तो वह चौरासी रुपये जो कि इकतीस जुलाई दो हज़ार बीस को बना था। अब हम डिलीवरेबल क्वांटिटी को देख लेते हैं तो इकतालीस दशमलव सात जीरो प्रतिशत की डिलीवरेबल क्वांटिटी है, यानी कि जितने भी शेयर ट्रेड हुए थे लास्ट ट्रेडिंग डे पे उसमें से इकतालीस प्रतिशत की डिलीवरी शेयर होल्डर्स के द्वारा उठाई गई है। तो डिलीवरेबल क्वांटिटी का प्रतिशत भी काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। यहाँ पर हमने कंपनी के एसेंशियल्स को देख लिया है, शेयर प्राइस को देखा है, डिलीवरी प्रतिशत को देखा है। अब हम पिछले चार वर्षों के परफॉर्मेंस को भी देख लेते हैं कि किस तरीके से परफॉर्म किया है कंपनी ने। 2017 में कंपनी का जो रेवेन्यू था वो था एक दशमलव सात चार हज़ार करोड़, जो कि 2018 में बढ़कर एक दशमलव नौ सात हज़ार करोड़ हो गया। 2019 में ये दो दशमलव चार एक हज़ार करोड़ हो गया और 2020 में दो दशमलव चार पाँच हज़ार करोड़ हो गया। तो रेवेन्यू तो सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस चारों वर्षों में हमें बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस की, तो 2017 में कंपनी ने प्रॉफिट नहीं दिखाया, यानी कि लॉस दिखाया। 2018 में जीरो दशमलव जीरो नौ हज़ार करोड़ के प्रॉफिट हुए, 2019 में जीरो दशमलव एक दो हज़ार करोड़ के प्रॉफिट हुए और 2020 में जीरो दशमलव जीरो नौ हज़ार करोड़ के प्रॉफिट हुए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो 17 से 18 में हमें कंपनी प्रॉफिट में आती हुई नज़र आ रही है, 18 से 19 में प्रॉफिट में वृद्धि हुई और 19 से 20 में हमें प्रॉफिट में कमी आती हुई नज़र आ रही है। अब हम देख लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न को, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग जून 20 में थी छियालीस दशमलव दो जीरो प्रतिशत की, जो कि मार्च इक्कीस में भी बनी हुई है। एफ I S की होल्डिंग तेरह दशमलव तीन दो प्रतिशत से घटकर छः दशमलव एक जीरो प्रतिशत हुई है, यानी कि एफ I S की होल्डिंग्स लगभग पचास प्रतिशत घट गई है। डी I S की होल्डिंग छः दशमलव एक नौ प्रतिशत से घटकर पाँच दशमलव नौ नौ प्रतिशत हुई है, तो डी I S की होल्डिंग्स में भी कमी आई है। पब्लिक होल्डिंग चौंतीस दशमलव जीरो आठ प्रतिशत से बढ़कर इकतालीस दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत हुई है, तो पब्लिक होल्डिंग में वृद्धि हुई है। वहीं अदर होल्डिंग की बात करें तो जीरो दशमलव दो एक प्रतिशत जो कि जून बीस में थी वो अभी भी बनी हुई है। तो इस प्रकार अगर हम ओवरऑल रिजल्ट्स की बात करते हैं तो company year on year performance कमज़ोर होता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी के ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि कंपनी जो है ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट से लॉस में आती हुई नजर आ रही है। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।